नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला हूं कि अगर आप जो है OnePlus 7T को यूज़ करते हैं तो कैसे आप इसके ऊपर जो है कैमरे के अंदर जो हमें एक ऑप्शन मिलता है जो कि watermark का हमारा ऑप्शन होता है, जिसमें हमें लिखा आता है कि OnePlus 7T की तरफ से शॉर्ट ऑन वन प्लस, तो कैसे आप उस watermark को जो है सेट कर सकते हैं अपने नाम से, या फिर कैसे जो है आप उसको हटा सकते हैं, कैसे उसको जो है आप डिसेबल कर सकते हैं उसकी सेटिंग। तो आज की वीडियो में आपको बेसिकली यही बताने वाला हूँ। बट इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें एंड शेयर कर दें दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास फ़ोन है OnePlus 7T का, जो कि काफ़ी अच्छा फ़ोन है। इसकी एसेसरीज़ काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है इसकी जो ग्राफिक्स है, जो कि इसका स्क्रीन है लेवल एक काफ़ी स्मूथ है, बहुत ज़्यादा इसकी सेंसिटिविटी भी काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों काफ़ी कमाल का फ़ोन है। इसके अंदर आपको दोस्तों जो है आपको 48 मेगापिक्सल तक का कैमरा भी मिलता है आपको इसके अंदर, जो कि कमाल की बात है। तो चलिए मैं बात कर रहा था कि कैसे जो है आप इसके अंदर जो है अपना watermark हटा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता रहा था, तो आपको करना क्या है, जिसके मैंने यहाँ पे इसका कैमरा ओपन कर दिया, तो आप इसका कैमरा देख सकते हैं यहाँ पर कि क्या इसका कैमरा है। तो आपको करना क्या है कि आपको जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो सिस्टम है थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे आपको इसके कैमरे तक में नॉर्मली कैमरे में आपको टेन मल्टीप्लायर तक का जूम मिल जाता है। तो आपको करना क्या है कि जैसे कि मैं इसको नीचे से ऐसे स्लाइड कर देता हूँ, तो स्लाइड करने के बाद ये कुछ इस टाइप का इंटरफेस मेरे को यहाँ पे ऑप्शंस आते हैं। तो अब आपको करना क्या है, आपको सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, आप देख सकते हैं short on OnePlus watermark. तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो है शॉर्ट ऑन वन प्लस का जो है इस तरीके से watermark आ रहा है। तो आप चाहे तो इसको watermark को हटा भी सकते हैं। जैसे कि मैंने watermark को यहाँ से डिसेबल कर दिया, तो अब यहाँ पे कोई भी watermark नहीं है और जितनी मैं फ़ोटोज़ क्लिक करूँगा वहाँ पर कोई भी watermark नहीं होगा। जैसे कि मैं कोई भी फ़ोटो क्लिक कर देता हूँ, जैसे कि मैं अपने यहाँ पे हैंड की फ़ोटो क्लिक कर देता हूँ, आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक फ़ोटो क्लिक करके दिखाता हूँ।
लेना इसकी लेना।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास दो बूट, दो जो है यहाँ पे पोर्ट्स हैं, तो डॉट्स हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कि अब मैं इनकी फ़ोटो क्लिक करता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे इनकी फ़ोटो क्लिक कर ली है, तो मेरे को जो है इसकी फ़ोटो में कहीं पे भी अब जो है watermark नहीं नज़र आ रहा है, कहीं पे कोई watermark नहीं है। तो अगर आपको जो है इस तरीके से मैंने आपको बता दिया कि कैसे डिसेबल करना है इसके watermark को, बट अगर आप इसको लगाना चाहते हैं या सेट करना चाहते हैं तो फिर से आपको वही करना है। आपको नीचे जो है इसको स्लाइड करके जाना है सेटिंग के ऑप्शन में, और यहाँ आपको मिलता है वन प्लस का watermark. तो यहाँ पे आपको जो है watermark को अनेबल कर देना है और फिर यहाँ पे आपको अपना टाइप कर देना है नाम। जैसे कि मेरा यहाँ पे नाम है अमन, तो मैंने यहाँ पे अमन करके यहाँ पे नीचे साइन पे क्लिक करके इसको जो है सेट कर दिया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे को अमन नाम लिखा हुआ आ रहा है, short on OnePlus by Aman. और आप अब यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरीके से जब मैं यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करूँगा तो उस फ़ोटो में जो है शॉर्ट ऑन होके मेरा नाम भी आएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने फ़ोटो क्लिक कर दिया है। अब क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मेरे को नाम आ रहा है शॉर्ट ऑन, इसका जो watermark भी आ गया और मेरा नाम भी यहाँ पे साथ में आ रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपना watermark जो है सेट भी कर सकते हैं और इस तरीके से अपना नाम भी इस पर कर सकते हैं दोस्तों। और कैसे करना है आज की वीडियो मैंने आपको बता दिया। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।